हेलो वीवर्स, आप लोग सब कैसे हैं? यहाँ पर अब आप लोगों को मैं बता रही हूँ सेकेंड वीडियो। सेकेंड वीडियो में क्या मैं आपको बताने जा रही हूँ, जो कि आप लोग यहाँ पर देख ही रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर लंबाई वगैरह मतलब नाप लेके रखी है। तो नाप लेके क्यों रखी है मैं आपको बताती हूँ। आप लोगों को मैंने नाप लेने का तरीका बताया था, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग करेंगे कुर्ते की cutting. तो मैं आपको फैब्रिक पे यानी कि कपड़े पे बताऊंगी कि कैसे cutting करने। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने चीज़ें जो लिख के रखी हूँ उसको आपको समझा देती हूँ। जैसे आप लोगों को मैंने पहले वीडियो में बताया था कि कैसे नाप लेनी, तो जैसे यहाँ पर मैंने लेंथ ले ली कुर्ते की, तो यहाँ पर मेरी 14 यानी कि 40 इंच की लेंथ है। यहाँ पे मैंने 2 इंच को प्लस किया है। 2 इंच क्यों प्लस किया है? 2 इंच यहाँ पर मैंने प्लस इसलिए किया क्योंकि वहाँ पर जहाँ पर हमें 2 इंच की तुरपाई लगानी होती है उसको यहाँ पर मैंने इसलिए प्लस करके यहाँ पर मैंने 42 इंच टोटल लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी टोटल लेंथ मैं जब cutting करूँगी तो 42 इंच की करूँगी, ठीक है। फिर उसके बाद अब हमारा आ जाता है चेस्ट। चेस्ट मैंने यहाँ पर लिया है 37 इंच। ये एक हमारे जो मुझे कुर्ता बनाना है उसकी नाप है, मैं यानी कि कस्टमर की। तो यहाँ पर इसमें मैंने 3 इंच का प्लस किया है। 3 इंच जो होता है आप लोगों ने जैसे body पे मैंने नाप आप लोगों को लेके बताया था कि कैसे लेनी है, बट उसको लेने के बाद आपको यहाँ पर 3 इंच प्लस करना होता है। तो यहाँ पर 3 इंच यानी कि 3 इंच प्लस करना होता है और यहाँ पर आ जाएगा टोटल 40 इंच। तो जब हम कुर्ते पे अपने cutting करेंगे तो 40 इंच पे cutting करेंगे। फिर आ जाता है हमारा वेस्ट यानी कि कमर, ठीक है। तो कमर है हमारी 35 इंच, इसमें 2 इंच प्लस करते हैं, आ, कमर में 2 इंच प्लस करते हैं, टोटल आ जाएगा हमारा 37 इंच, ठीक है। और यहाँ पर हम आ जाते हैं टमी। टमी यानी कि पेट। अगर पेट की लंबाई आ, पे, सॉरी पेट की आपको नाप कब लेने की ज़रूरत पड़ती है ये भी मैं आपको पहले यहाँ पर बता देती हूँ। जाकि या कि अगर आपको किसी का पेट ज़्यादा निकला हुआ है तो आपको पेट लेने की ज़रूरत पड़ती है। अगर अगर किसी का आपको ऐसे बनाना है, पेट उसका नहीं निकला है, कमर ज़्यादा है और बिल्कुल एकदम फिगर सही है, तो आपको वहाँ पर टमी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती पेट की। बट यहाँ पर मेरी जो मुझे मेरा जो कस्टमर था सामने वाला, उसका पेट और हिप एंड कमर आ, में सब कुछ डिफरेंट बहुत था, तो यहाँ पर मैंने टम पेट भी की यानी कि टमी की भी नाप ले रखी हुई है। चलिए मैं आपको आगे बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसमें टमी में भी यानी कि पेट में 2 इंच प्लस कर दिया हुआ है, टोटल हो गया 41 इंच। अब आ जाते हैं हिप पे। हिप है हमारा 44 इंच। इसमें हिप में हमें सिर्फ 1 इंच प्लस करना होता है, तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 45 इंच, ठीक है। अब हो जाते हैं हमारे स्लीव्स। तो स्लीव्स जैसे मैंने आपको बताया था लेने का तरीका, मैंने सेम स्लीव्स ली है और यहाँ पर मेरी स्लीव्स है 14 इंच। हम इसमें 1 इंच प्लस करते हैं और टोटल हम cutting करेंगे पंद्रह इंच पे, ठीक है। आस्तीन की गोलाई यानी कि स्लीव्स राउंड, तो स्लीव्स राउंड है हमारा 11 इंच, इसमें भी हम 1 इंच प्लस करेंगे तो टोटल आ जाएगा हमारा 12 इंच। फिर हमारा आ जाता है शोल्डर्स, जो कि हमने शोल्डर्स हमारा है 14 इंच का, तो हम उसमें 1 इंच प्लस करेंगे तो टोटल हम लोग करेंगे 15 इंच पे cutting.
तो यहाँ पर हमने इस तरह से आपको नाप समझा दी है कि कैसे आपको नाप लेके, लेने के बाद जब आप ये वाली नाप ले लेते हैं कस्टमर की, फिर उसमें आपको ये वाला पार्ट जो होता है ये आपको उसमें प्लस करना होता है। प्लस करने के बाद आपका जो भी जितना आ रहा होता है, फिर हम इस वाले पार्ट से यहाँ पर करते हैं cutting. ठीक है, आप लोग अच्छे से इसको समझ लीजिए, फिर उसके बाद ही अपना कुर्ते को जब cutting करेंगे तो बहुत ही परफेक्ट तरीके से आपकी ये cutting होगी और जब कुर्ता पहना जाएगा तो बहुत ही परफेक्ट फिटिंग आएगी। यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको और बता देती हूँ, जैसे कि आपने ये वाली पार्ट में आपने सारी नाप ले ली कस्टमर की, ठीक है, और ये वाला जो पार्ट है, जो ये भी चीज़ आपकी चेंज हो सकती है, बट ये वाला जो पार्ट आपको जो प्लस करना है वो सारा सेम रहेगा। यहाँ पर चाहे कोई भी गिनती हो, चाहे तीस इंच हो चाहे पचास इंच हो, बट यहाँ पर आपको दो इंच ही प्लस करना है। और ये सारे पार्ट में आपको जितना भी मैंने ये चीज़ लिखी हुई है आपको इतना ही प्लस करके फिर जित जो भी आपकी यहाँ पर आएगा नंबर वही आपको इससे cutting करनी होगी। ये वाली चीज़ आपकी बदल सकती है, इससे हमारा आ, कोई भी नाप आप ले सकते हैं, आपको कोई भी नाप हो सकती है। फिर उसके बाद आपको ये दो इंच तीन इंच इस तरह से हर पार्ट में इसको प्लस करने के बाद जो भी यहाँ पर नंबर आएगा उसी से हम लोग यहाँ पर cutting करेंगे। ठीक है, आ गई आप लोगों को बात समझ में। यहाँ पर बहुत अच्छे से मैंने बताया हुआ है, फिर भी आप लोगों को अगर कुछ ना समझ में आता है तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछिएगा, मैं आप लोगों को आंसर दूंगी। ठीक है, और चलिए cutting करने से पहले आप लोग मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं आप लोगों के लिए और वीडियोस बना सकूं।